हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं you like electronics. और दोस्तों, यहाँ पे मेरे पास एक Videocon का एलसीडी रिपेयर के लिए आया है और इसमें जो प्रॉब्लम है वो हमारा ऑन नहीं होता है। तो जैसे ये हमारा मेन प्लग हो गया और जैसे हम इसमें सप्लाई देते हैं तो यहाँ पे मेरा किसी भी प्रकार के यहाँ पे एलईडी ग्लो नहीं करता है। जो स्टैंड बाय पर यहाँ पे रेड एलईडी ग्लो करना चाहिए वो हमारा किसी भी प्रकार का ग्लो नहीं करता है। तो आइए इसको हम किस प्रकार से रिपेयर करेंगे वो देखते हैं। तो आइए इसको हम फटाफट से खोलते हैं और उसके बाद हम देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसका मैं मॉडल नंबर आपको दिखा दूं। यहाँ पे आप इसका मॉडल नंबर देख सकते हैं। तो आइए यहाँ पे जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं उसको मैं खोल लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे बैक कवर को निकाल दिया है और यहाँ पे थोड़ा डस्ट लगा हुआ है तो उसको मैं साफ़ कर लेता हूँ। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसमें सप्लाई नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर पहले मेन वायर चेक कर लेंगे कि कहीं मेन वायर हमारा फॉल्ट तो नहीं है। तो यहाँ पर मेरा मेन वायर बिल्कुल ठीक है, तो सप्लाई नहीं आ रहा है। तो इसमें हम पावर सप्लाई का जो सेक्शन है उसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पावर सप्लाई दे दिया है और इसको हम डीसी पे रख के यहाँ पे मेन कैपेसिटर पर पहले वोल्टेज चेक करेंगे कि हमारा यहाँ पे वोल्ट बना रहा है कि नहीं बना रहा है। तो यहाँ पे हमारा 334 वोल्ट हमारा बना रहा है, मतलब ये जो हमारा पावर सप्लाई है यहाँ तक तो वोल्टेज हमारा ठीक बना रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे स्पार्क हुआ है, मैं आपको दिखा दूँ नज़दीक से। यहाँ पे जो ये पार्ट आप देख सकते हो, यहाँ पे स्पार्क हुआ है। तो यहाँ पे अगर कंपोनेंट जला होगा तो बहुत ही दिक्कत होगी। देखते हैं हमारा सिर्फ प्रिंट ख़राब है या कंपोनेंट भी जला है। तो इसको साफ़ करके देखेंगे कि हमारा कंपोनेंट ही ख़राब हुआ है कि सिर्फ प्रिंट जो हमारा जल कर रह गया है।
दोस्तों यहाँ पे ये जो कंपोनेंट है हमारा, इसका छः पिन का लेग होता है, लेकिन इसमें क्या है कि एक लेग जो हमारा बिल्कुल जल चुका है यहाँ पे। तो इस कंपोनेंट का नंबर देखना होगा और इसको हम रिप्लेस करेंगे अगर ये कंपोनेंट मिल जाता है तो। तो ये कंपोनेंट हमारा जो है ख़राब हो चुका है। इसी वजह से क्या है कि आगे जो हमारा वोल्टेज जो है नहीं बना पा रहा है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे थोड़ा वीडियो को स्किप कर दिया है। यहाँ पे जो आईसी लगा हुआ था, तो जिस नंबर का वहाँ पे आईसी लगा हुआ था उसी नंबर का मैंने एक और आईसी जो है पुराने पावर सप्लाई पर से निकाल के यहाँ पे लगाया, लेकिन जैसे मैंने सप्लाई फिर से दिया वो हमारा फिर से ब्लास्ट हो गया। तो वहाँ पे जो ब्लास्ट होने के कारण है दोस्तों, यहाँ पे जो मॉसफेट लगे होते हैं ये हमारा शॉर्टिंग है। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, मैंने डिसोल्डिंग पंप से इसका जो है ये मॉसफेट वाले को मैंने यहाँ से निकाल लिया है। यहाँ पे जो लगा हुआ था है, दिखा दूँ मैं आपको। देखिए ये जो मॉसफेट है ये हमारा बिल्कुल तरीक़ा से शॉर्ट हो चुका है। इसी वजह से हमारा जो यहाँ पे आईसी लगा हुआ था वो हमारा बार बार उड़ जा रहा था। मैंने सेम नंबर का आईसी लगाया था, लेकिन फिर भी जो हमारा किसी भी प्रकार का रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था, वो ब्लास्ट हो गया था। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ कि ये जो हमारा मॉसफेट है बिल्कुल तरीक़ा से ये हमारा शॉर्ट हो चुका है, पूरे तरीक़ा से ये शॉर्ट हो चुका है। और उसी के वजह से यहाँ पे जो इस मॉसफेट में जो माइनस सप्लाई जाता है तो वहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस है जो माइनस सप्लाई से इसमें जाता है, ये भी हमारा जो है फ्यूज हो चुका है, मतलब ओपन हो चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं। इसी के वजह से दोस्तों यहाँ पे कुछ रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, ये भी जल चुका है और उसी के वजह से यहाँ पे ये जो हमारा आईसी लगा हुआ था ये हमारा ख़राब हो गया है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे जो मॉसफेट लगा हुआ था सेम वैल्यू का मिल जाने के बाद भी अगर हम यहाँ पे लगाते हैं तो इसमें जो छोटा सा आईसी है और कुछ यहाँ पे पीएफ रेजिस्टेंस वगैरह सब जो लगा हुआ था वो हमारा जो है स्पार्क होके ये ख़राब हो चुका है। इस कंडीशन में सिर्फ एक ही इसका उपाय है, वो इसमें यूनिवर्सल पावर सप्लाई हम इसमें यूज करेंगे। तो इसमें मैं तीन Wire वाला यूनिवर्सल पावर सप्लाई यूज करूँगा, जो कि कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक है। तो आइए इसका कनेक्शन जो है किस प्रकार से करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले पावर सप्लाई में जो है हमारा ये जो ड्रेन वाला पिन हमारा आता है, जो इस मॉसफेट के जो दो नंबर वाला पिन होता है बीच वाला, वो हमारा ड्रेन होता है। तो यहाँ पे क्या है दोस्तों कि पावर सप्लाई जो यहाँ मेन कैपेसिटर होता है, इसका प्लस वाला हमारा सप्लाई आता है, ये डायरेक्ट नहीं आ जाता है। ये प्लस का जो सप्लाई है, पहले यहाँ पे जो ये ट्रांसफार्मर लगा होता है उसके कॉयल में जाता है, फिर उस कॉयल से होते हुए फिर यहाँ से इसमें आता है, ठीक है। तो ये आपको जो है बिल्कुल खाली रखना है, इसके बीच में कोई शॉर्टिंग नहीं होना चाहिए। यहाँ पे प्रॉपर तीन सौ साढ़े तीन सौ वोल्ट आना चाहिए जो आपके इस कैपेसिटर के प्लस वाले पे आना चाहिए। मैं आगे आपको बताते चलूँगा कि किस प्रकार से आपको लगाना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों कि यहाँ पे जो आपका ये मेन कैपेसिटर है उसका माइनस पॉइंट तो आप यहाँ से ले ही लेंगे। बस ये तीन Wire वाला मैं यूज कर रहा हूँ। और इसमें क्या है कि एक जो ग्रीन कलर का Wire है दोस्तों वो हमारा फीडबैक के लिए है। कुछ कुछ बोर्ड ऐसे होते हैं जिसको ऑप्टो कपलर में फीडबैक की ज़रूरत होती है स्टैंड बाय से रिलीज होने के लिए, लेकिन हम इसमें बिना फीडबैक का Wire कनेक्शन करके पहले देखेंगे। अगर वो हमारा स्टैंड बाय से रिलीज हो जाता है तब तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो इसके चार नंबर पिन पे हमें फीडबैक का जो Wire होता है उसको हमें कनेक्शन करना होगा। तो आइए इस यूनिवर्सल पावर सप्लाई को इसमें कनेक्शन किस प्रकार से करेंगे वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले ये जो रेड वाला Wire है दोस्तों उसको हमें कहाँ कनेक्शन करना है, जहाँ पे हमारा इस मॉसफेट का जो ड्रेन वाला पिन आता है, जो बीच वाला पिन है, उस पर हमें कनेक्शन करना है। तो अगर हम बैक साइड में देखें तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ये सोर्स है, गेट है और ड्रेन है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि इस Module का प्लस वाला कनेक्शन करेंगे। तो बैक साइड से नहीं करना है, इसके ऊपर साइड से करना है ताकि इसको कनेक्शन करने में आसानी हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लगा देते हैं इसके ड्रेन वाले पे। आप चाहे तो यहाँ पे भी लगा सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जो ये प्रिंट जाता है यहाँ से ही जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों कि इसी मॉसफेट के पिन वाले पे मैं कनेक्शन कर देता हूँ। तो यहाँ पे ये रेड वाला हो गया। अब हम इसमें ये जो ब्लैक कलर वाला Wire है उसको कनेक्शन करेंगे। तो इसका कनेक्शन हम कहाँ पे करेंगे, तो ये मेन कैपेसिटर का जो माइनस वाला पॉइंट है वहाँ पे हम इसका कनेक्शन कर देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये जो कैपेसिटर है मेन कैपेसिटर, इसके माइनस वाले पॉइंट पे मैंने ब्लैक वाले Wire को मैंने कनेक्शन कर दिया है। तो दो Wire को ही कनेक्शन कर लेना है। और ये जो तीसरा वाला Wire है हमारा फीडबैक का है, तो अगर ये हमारा जो है दो Wire पे ही ऑन हो जाता है तब तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो फीडबैक के लिए हमें इसके इसका कनेक्शन करना होगा। फिलहाल मैं दो Wire से ही इसको ऑपरेट कर रहा हूँ। बहुत ऐसे बोर्ड हैं जो दो Wire से ही ये ऑपरेट हो जाता है। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों कि आपका जो ये प्रीसेट है उसको पूरा जो है आपको कम कर देना है। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे वोल्टेज चेक करके जो यहाँ पे हमारा 12 वोल्ट आना चाहिए वो हमारा कितना आ रहा है। तो आपको जो है पूरा ये प्रीसेट को पूरा कम कर लेना है, बिल्कुल जीरो कर लेना है। उसके बाद हम वोल्टेज चेक करेंगे कि कितना वोल्ट हमारा आ रहा है और मैं आपको एक डाटा शीट इसका दे दूंगा जो आपको प्रॉपर वोल्टेज आपको बताएगा कि किस सेक्शन और किस पार्ट पे हमारा कितना वोल्ट आना चाहिए। तो आप जो है उस वोल्टेज डिटेल्स को फॉलो करते हुए आप वोल्टेज चेक करें। अगर सब जगह वोल्टेज प्रॉपर मिल रहा है उसी के बाद आपको जो है इसमें जो है एलईडी और ये पैनल का कनेक्शन इसमें करना है। तो आइए अब मैं इसमें सप्लाई दूंगा। उसके बाद जो है 12 वोल्ट पहले यहाँ पे चेक करूंगा कि हमारा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर 12 वोल्ट से कम आ रहा है तो यहाँ से हम प्रीसेट को घुमाकर इंक्रीज करेंगे वोल्टेज को और सेट करेंगे 12 वोल्ट पे। तब हमारा जो जहाँ पे वोल्टेज आना चाहिए डाटा शीट के जरिए वो हमारा आने लगेगा। तो चलिए यहाँ पे अब हम इसमें जो है पावर सप्लाई देते हैं और चेक करते हैं कि हमारा कहाँ पे कितना वोल्ट आ रहा है। तो इसके नीचे जो है हम कुछ रख लेंगे क्योंकि यहाँ पे ये प्लाईवुड है तो इसमें भी जो है अर्थ लेता रहता है, इसके वजह से हमारा वोल्टेज अप डाउन हो सकता है। तो इसके नीचे मैं यहाँ पे एक कागज़ रख लेता हूँ। पावर सप्लाई के लिए मैं यहाँ पे जैक लगा लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मल्टीमीटर को हम डीसी वाले पे 200 पे सेट कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉप्स में मैंने चिमटी लगा दिया है और इसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देंगे ताकि हमें चेक करने में आसानी हो, ठीक है। तो अब मैं इसमें पावर सप्लाई देता हूँ और आपको चेक करके दिखाता हूँ कि ये जो Module मैंने लगाया था उसके बाद जो है हमारा सेक्शन पे सप्लाई बना रहा है कि नहीं बना रहा है। तो मैंने जो आपको डाटा शीट दिया था उसके अकॉर्डिंग जो है आप वोल्टेज को मेजर करें। तो इसमें मैंने पावर सप्लाई दे दिया। उसके बाद हम यहाँ पे 12 वोल्ट चेक करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो है 14 वोल्ट आ रहा है, मतलब अभी जो हमारा यहाँ पे किसी भी प्रकार का लोड नहीं है। तो जहाँ पे हमारा 12 वोल्ट आना चाहिए वहाँ पे हमारा 14 वोल्ट आ रहा है। जब हम इसमें लोड देंगे उसके बाद फिर हम मैं यहाँ पे वोल्टेज को चेक करूँगा। बाकी सभी सेक्शन पे मैं यहाँ पे वोल्ट चेक कर लेता हूँ कि कितना कितना आ रहा है। अभी बहुत सेक्शन पे ऐसा वोल्टेज दोस्तों आपको नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि स्टैंड बाय रिलीज होने के बाद जो है काफ़ी जगह पे आपको वोल्टेज देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब हमारा 12 वोल्ट जो है बना रहा है और इस कॉइल पे भी जो 12 वोल्ट बनाना चाहिए अभी नहीं बना रहा है। मतलब जो हमारा स्टैंड बाय से रिलीज होगा उसके बाद जो है बहुत सारे ऐसा सेक्शन है जहाँ पे हमारा वोल्टेज बनाएगा, ठीक है। इस ये ये सब जो आप कॉइल देख सकते हो यहाँ पे जो है अभी किसी भी प्रकार का वोल्ट नहीं बना रहा है, मतलब 1.2 यहाँ पे बना रहा है, मतलब ये जो है स्टैंड बाय से पहले यहाँ पे वोल्ट शो कर रहा है। तो कुछ ऐसे वोल्ट हैं जैसे यहाँ पे 5 वोल्ट सही आ रहा है, मतलब ये जो हमारा बोर्ड है अभी प्रॉपर सही तरीका से काम कर रहा है बिना फीडबैक वायर लगाए हुए। तो यहाँ पे हम एक बार चेक कर लेते हैं वोल्टेज को। तो यहाँ पे 47 हमारा वोल्ट आ रहा है, मतलब यहाँ पे भी सही आ रहा है।
और यहाँ पे भी सही आ रहा है। मतलब सभी जगह जो हमारा वोल्टेज दोस्तों डाटा शीट के ज़रिए हमारा वोल्टेज यहाँ पे सही आ रहा है। तो आइए हम यहाँ पे जो है अब क्या करेंगे कि इस पावर सप्लाई को यहाँ से कट करते हैं और उसके बाद यहाँ पे जो ये बोर्ड है इसको मैं इस पैनल के साथ इंस्टॉल करता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जितने भी कनेक्टर मैंने निकाले थे उसको मैंने लगा दिया है। उसके बाद हम इसमें चेक करेंगे कि हमारा जो है लोड देने के बाद हमारा जो 12 वोल्ट के सेक्शन पे हमारा कितना वोल्ट आ रहा है। अगर कम वोल्ट आएगा तो यहाँ जो प्रीसेट लगा हुआ है उसको हम रोटेट करके हम वोल्टेज को जो है सेट कर लेंगे। तो आइए यहाँ पे जो है हम सप्लाई इसमें देते हैं। तो सप्लाई देने के बाद दोस्तों हम देखेंगे कि जो हमारा यहाँ पे रेड एलईडी ग्लो होता है वो हमारा ग्लो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो आइए हम यहाँ पे पहले सप्लाई देते हैं, उसके बाद हम देखते हैं कि हमारा जो रेड एलईडी है वो हमारा ग्लो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि जो हमारा रेड एलईडी है ग्लो कर रहा है यहाँ पे। और उसके बाद मैं यहाँ पे जो है इसके बटन से मैं यहाँ पे स्टैंड बाय से हटाऊँगा इसको यहाँ पे। तो ये मेरा स्टैंड बाय से हट चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बैक लाइट जो हमारा ये जल चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एलसीडी ऑन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे मैं चेक करता हूँ 12 वोल्ट जो है इस पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है। उसके लिए यहाँ पे एक पिन को ग्राउंड कर दूंगा और जहाँ पे हमारा 12 वोल्ट आना चाहिए वहाँ पे हम इसको 12 वोल्ट हम चेक करते हैं इस कॉइल पे। तो इस कॉइल पे हमारा 9.2 वोल्ट बना रहा है, जबकि यहाँ पे डाटा शीट के जरिए यहाँ पे 12 वोल्ट आना चाहिए। और यहाँ पे जो आउटपुट करता है 12 वोल्ट, यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे भी दोस्तों हमारा 9.2 आ रहा है, मतलब यहाँ पे जो हमारा 12 वोल्ट बनाना चाहिए इसके जगह पे हमारा जो है अभी 9.2 वोल्ट ही बना रहा है। और यहाँ पे भी जो एक जैक लगा हुआ है यहाँ पे 9.2 है, जबकि यहाँ पे 12 वोल्ट बनाना चाहिए। तो इसमें हम क्या करेंगे कि ये जो प्रीसेट लगा हुआ है तो इसको क्या करेंगे कि थोड़ा बढ़ाएंगे तो ये हमारा वोल्टेज को जो है बढ़ेगा, और जैसे ही 12 वोल्ट पे जाएगा इसको हम 12 वोल्ट पे सेट करके छोड़ देंगे। यहाँ पे आप देखेंगे कि वोल्टेज यहाँ पे बढ़ रहा है। तो यहाँ पे मैंने 12 वोल्ट पे लाके छोड़ दिया है। ये हमारा जो है कम हो चुका है, तो कोई नहीं, यहाँ पे थोड़ा बढ़ा लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे 12 वोल्ट मैंने सेट कर दिया है।
और उसके बाद जो है आपको सभी सेक्शन पे जो है वोल्ट सेम टू सेम मिलेगा। जैसा कि मैंने आपको डाटा शीट में दिखाया था 1.8 यहाँ पे बना रहा है और यहाँ पे 1.7 बना रहा है, यहाँ पे 3.3 बना रहा है, मतलब अब यहाँ पे डेढ़ वोल्ट बनाना चाहिए, ठीक है। तो अब सब जगह हमारा जो है ये वोल्ट बना रहा है। तो एक बार हम इसको जो है टीवी को पलट कर दिखाते हैं डिस्प्ले पे, जो हमारा ये ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो बैकलाइट हमारा ऑन है, तो ये हमारा एलसीडी हंड्रेड परसेंट है कि ये ओके हो चुका है। मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँगा। ये जो हमारा Videocon का ये टीवी है, तो ये हमारा जो है देख सकते हैं Videocon का लोगो हमारा रोटेट कर रहा है। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ अच्छे तरीका से, ये देख सकते हैं ये हमारा जो है Videocon का चल रहा है। अभी इसमें किसी भी प्रकार का सिग्नल नहीं है, इसी वजह से यहाँ पे जो है Videocon का लोगो जो है इधर से उधर कर रहा है। तो दोस्तों ये हमारा जो है यूनिवर्सल पावर सप्लाई लगाने से ये हमारा बिल्कुल टीवी जो है ओके हो चुका है। तो आइए हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो मैंने एक हीटसिंक निकाला था पतला सा, जो मॉसफेट लगा हुआ था इस बोर्ड पे, तो यहाँ पे ये बड़े वाले हीटसिंक को मैं निकाल के इस पे लगा दूंगा और इसको कहीं पे लगा दूंगा। बिना हीटसिंक को आप इसको यूज ना करें, इससे क्या होगा कि आपका जो यूनिवर्सल पावर सप्लाई है जल्दी से खराब हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैंने 12 वोल्ट मेजर किया था, ये आपको 12 वोल्ट ही रखना है। अगर ज़्यादा रखोगे तो यहाँ पे सेक्शन पे वोल्टेज भी जो है ज़्यादा बढ़कर बनाने लगेगा, इससे आपका बोर्ड को नुकसान भी हो सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों मैंने यहाँ पे पावर सप्लाई लगा के जो है इसको रिपेयर किया, तो ये हमारा काम कर रहा है और ये अच्छे तरीका से काम करेगा। यहाँ पे जो कंपोनेंट जला था उसके बाद दूसरा सॉल्यूशन यही बच जाता है, तो मैंने यहाँ पे तीन Wire वाला जो है Module लगाकर प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है और इस प्रकार से ये हमारा एलईडी जो है बिल्कुल ठीक हो चुका है। तो इस प्रकार से दोस्तों जो है आप एलसीडी टीवी में अगर पावर सप्लाई ख़राब हो जाता है तो आप इसको रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों आइए इसको हम फटाफट से कंप्लीट सेट कर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको इसमें पिक्चर चला के दिखाऊंगा, तब आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि ये जो हमारा डेड एलसीडी था वो हमारा हंड्रेड परसेंट है कि वर्किंग करने लगा है। तो आइए दोस्तों इसको फटाफट से हम फिटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों फाइनली मैंने यहाँ पे इस एलसीडी को जो है बिल्कुल रेडी कर दिया है। तो यहाँ पे मैंने इसको एक सेटअप बॉक्स मैंने कनेक्ट कर रखा है ताकि मैं आपको लाइव जो है चेक करके दिखा सकूँ जो मैंने रिपेयर किया था वो हमारा किस प्रकार से काम करता है। तो आइए अब हम इसमें सप्लाई देते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको शुरू में प्रॉब्लम इसमें दिखाया था कि इसमें किसी भी प्रकार का लाइट नहीं आ रहा था, अब यहाँ पे मेरा लाइटिंग आ रहा है। तो यहाँ पे हम स्टैंड बाय से इसको रिलीज करते हैं। तो यहाँ पे स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं ए भी इन हो गया।
देखिए,
तू है अपनी फैमिली का।
अब ये जो हमारा जो है बिल्कुल अच्छा से ये काम कर रहा है।
तेरा कमीनापन दिखाने के लिए। उससे कहा मैं तुझसे झूठ।
तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा जो एलसीडी है हंड्रेड परसेंट है वर्किंग कर रहा है, यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास भी किसी भी प्रकार का एलसीडी आता है, अगर उसमें पावर सप्लाई का फॉल्ट हो, अगर ऐसा लगे कि वो पावर सप्लाई रिपेयर नहीं होने वाला है, तब आप उसमें जो है Module लगाकर इसको रिपेयर कर सकते हो। और दोस्तों मैंने यहाँ पे जो है तीन Wire वाला Module मैंने लगाया है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि यही लगता है, इसमें पाँच Wire वाला भी Module आता है, वो भी इसमें आप यूज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे दो Wire वाला भी इसमें काम कर जाता, क्योंकि ये चौबीस इंच का है तो उससे ही काम चल गया है। अगर नहीं चलता तो मैं दूसरा Module ज़रूर लगाता। तो इसी से ये हमारा जो बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से अब जो हमारा ये एलसीडी चलने के लिए तैयार हो चुका है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।